स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के यूआरएससी यूनिट की तरफ से ITI pass out diploma and graduate candidates, साथ में दसवीं बारहवीं कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई थी अलग अलग पोस्ट पे, जिसका कि ऑनलाइन फॉर्म आज यानी 10 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है फिल करना और लास्ट डेट रहेगी 1 मार्च 2024। तो जो भी कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल होते हैं, डिटेल वीडियो हमने बना दिया था, आप लोग जरूर इसमें एलिजिबल होंगे। आईटीआई के कई ट्रेड को यहाँ पे मौका मिला है, तो आप लोग इसका फॉर्म स्टेप बाय स्टेप कैसे मोबाइल फ़ोन से भर सकते हैं उसी के ऊपर ये वीडियो होने वाला है। यहाँ पे नोटिफिकेशन है, आप इसको क्लिक करके यहाँ से नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, साथ में नीचे फॉर्म अप्लाई करने का लिंक है। ये सारी लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, वहाँ से आप डायरेक्टली इस पर पहुँच सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा एंड टेलीग्राम पे जरूर जुड़ जाइएगा ऐसी सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन को हमेशा पाने के लिए। ये है डिटेल नोटिफिकेशन। यहाँ पे ध्यान दीजिए, वैकेंसीज अलग अलग पोस्ट में, आईटीआई के अलग अलग ट्रेड को यहाँ यहाँ पर मौका भी मिला है, जैसे आप देख सकते हैं। ये आप तिरसठ पोस्ट है, electronic mechanic, TPES, mechanic consumer electronic की वैकेंसी, इलेक्ट्रीशियन की तेरह पोस्ट है, इसके अलावा फोटोग्राफी है, फिटर है, प्लम्बर है, आरएसी है, turner, carpenter, motor mechanic, machinist है, वेल्डर है एंड डीएमसी और डीएमएम ट्रेड को यहाँ पे मौका मिला हुआ है। साथ में डिप्लोमा कैंडिडेट्स भी यहाँ फॉर्म भर सकते हैं। एज लिमिट 18 से 35 साल रखी गई है। सिर्फ और सिर्फ एनसीवीटी छात्रों को मौका मिला है। अगर आपने एससीवीटी से आईटीआई किया है, उसके बाद आपने अगर अप्रेंटिस किया है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पे लिंक पे क्लिक करते हैं, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक दूसरी वेबसाइट इस तरह से ओपन हो जाएगी। इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं। अब यहाँ आपको सबसे पहले पोस्ट सेलेक्ट करनी है, आप किस पोस्ट पे कर रहे हैं। जैसे हम यहाँ पे चूज़ करने वाले हैं टेक्नीशियन भी, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक या इलेक्ट्रीशियन एक चूज़ कर लेते हैं सैंपल के तौर पे। आपको यहाँ अपना फुल नेम देना है, जो आपका फुल नेम टेंथ की मार्कशीट में हो उसी को लिखिएगा यहाँ पे। नेक्स्ट आपको मोबाइल नंबर देना है, कंफर्म करना है, ईमेल आईडी करना है, उसे कंफर्म करना है, डिक्लेरेशन ओटीपी जनरेट करके डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है। तो एंटर कर लेते हैं पहले। जैसे आप यहाँ ओटीपी क्लिक करेंगे, कैप्चा कोड आपको एंटर करना होगा, ओटीपी आपके ईमेल और मोबाइल नंबर पे आ जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी वैलिडेट होने के बाद आपको यहाँ डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है। नीचे आपका जो कैप्चा कोड आपको दिख रहा है इसे आपको यहाँ पे फिल कर देना एज it is, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है। फिल करने के बाद आपको रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे आप रीवेरीफाई पे क्लिक करेंगे आपका नाम, पोस्ट, ये सारी चीज़ें यहाँ दिख जाएंगी। इन पे आपको क्लिक कर देना है वेरीफाई करते हुए, नीचे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। इसे क्लोज करके अब आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड जो है आपके एसएमएस एंड ईमेल दोनों पे आ चुका है, आपके मैसेज में भी आ चुका है, उसको आप वहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं और क्लोज करके आपको लॉगिन कर लेना है।
जैसे आप यहाँ लॉगिन करेंगे ऑटोमेटिकली आपका लॉगिन रहेगा भी। यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ एप्लीकेशन फॉर्मेट आगे से स्टार्ट हो जाएगा। वेबसाइट अच्छा काम कर रही तो आप लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म भर लीजिएगा, लास्ट डेट का यहाँ पे वेट मत करिएगा सभी कैंडिडेट्स। अब यहाँ आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी, जैसे सबसे पहले आपको यहाँ अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है कैलेंडर पे आप क्लिक करके यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग क्लिक करके अपनी डेट ऑफ बर्थ जो होगी उसे सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद नीचे आप आएंगे, यहाँ पे सिटीजनशिप आपको चूज़ करनी, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं। कैटेगरी आप कोई भी चूज़ करिए। फीस आपकी यहाँ पे पाँच सौ रुपये इनिशियली लगने वाली है, जिसमें से S C, S T, P W D इन सब की जो है पाँच सौ में पूरी पाँच सौ वापस हो जाएगी। अनरिजर्व, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी में चार सौ रुपये वापस होगी, सौ रुपये आपका एग्जाम देने के बाद जो है डिडक्ट कर लिया जाएगा उसमें से। तो अकाउंट डिटेल वगैरह जो रहेगी वो अपना ही आपको देना है। तो यहाँ पे हम रिजर्व कैटेगरी चूज करके फॉर्म भरेंगे, जिससे कि आपको पता चल सके आगे इसमें रिजर्व कैटेगरी जो है उसका सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है या नहीं। इसके बाद यहाँ आपको father's and mother's name enter करना है, तो इसको आप जैसा आपकी टेंथ की मार्कशीट में है सेम वैसा ही इसको आप लोग क्या करेंगे, एंटर कर लेंगे। फिर यहाँ पे आ रहा है टेस्ट सिटी प्रेफरेंस का। ध्यान दीजिए बेंगलोर के अलावा भी इसमें जितनी बड़ी सिटीज़ हैं इंडिया की उन्हें रखा गया है, तो उनको आप इसमें से चूज कर सकते हैं जो आपके नियरेस्ट हो। तीन सिटी आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं, तो तीन जो सिटीज़ आपके आसपास हों जहाँ आप आसानी से जा सकें उसे यहाँ पे आप लोग चूज़ कर लीजिएगा। जैसे हमने यहाँ पे लखनऊ, वाराणसी एंड यहाँ पे हमने एक चूज़ कर लिया मान लीजिए कोलकाता, ठीक है। इस तरह से आप भी चूज़ कर सकते हैं। पीडब्ल्यूडी हैं या नहीं, यस या नो करना है। बैंक डिटेल, जो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी रहेगा, जो रिफंड होगा ओरिजिनल पेमेंट मोड में, उसे आपको यहाँ पे यस करना है कि आपका जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो कहाँ पे रिफंड हो, आप जिससे पेमेंट कर रहे हैं उसी में। आप कहीं और से अगर फॉर्म फिल करवा रहे हैं, मान लीजिए साइबर कैफ़े से करवा रहे हैं पेमेंट आप, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे नो करवा देंगे, ठीक है। मान लीजिए आप पेमेंट नहीं कर रहे और यहाँ पे अपना अकाउंट होल्डर का नाम, यहाँ पे बैंक का नाम, यहाँ पे बैंक का ब्रांच, यहाँ अपना अकाउंट नंबर और यहाँ आईएफएससी कोड दे दीजिएगा। पेपर देने के बाद आपके अकाउंट में पैसा आएगा। और अगर आप अपने अकाउंट से पैसा पे कर रहे हैं तो आप यहाँ पे यस कर दीजिएगा, अकाउंट डिटेल यहाँ देने की ज़रूरत नहीं होगी, आप ही के अकाउंट में वो पैसा वापस आ जाएगा। ये दो चीज़ें इनको ज़रूर ध्यान रखिएगा। एक्स सर्विसमैन है या नहीं, यस या नो करना है। स्पोर्ट्स पर्सन है या नहीं, यस या नो। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, यस या नो करना है। डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय तो नहीं, यस या नो करना है। सेव एंड नेक्स्ट आपको कर देना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, अब आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डिटेल फिल करना होगा, तो कंप्लीट एड्रेस अपना फिल कर लीजिएगा। एड्रेस इंटर करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे फिर से क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे डेटा सेव हो गया। अब आपको यहाँ पे अपनी पढ़ाई की जो डिटेल है उसे इंटर करना है। तो क्या आपने यहाँ पे मैट्रिकुलेशन यानी दसवीं पास कर ली है, यस करेंगे आप। नेम ऑफ द बोर्ड, किस बोर्ड से आपने पास की है वो बोर्ड का आपको यहाँ पे नाम एंटर करना है। मंथ एंड पासिंग ईयर यहाँ पे आपको चूज़ करना है, ठीक है। किस मंथ एंड किस ईयर में आपने यहाँ पे पास किया है वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है।
उसे आप चूज़ कर लेंगे। स्कूल या इंस्टीट्यूट का आपको नाम यहाँ पे देना है, तो स्कूल या इंस्टीट्यूट का आपका जो नाम हो उसको आप दे देंगे। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका क्या था, तो आप साइंस साइड से थे, साइंस साइड आप यहाँ पे लिख देंगे। एंड चाहे तो पूरे सब्जेक्ट के भी नाम लिख सकते हैं, तो सब्जेक्ट आप सारे अपने लिख सकते हैं, चाहे पाँच या छः सब्जेक्ट जो आपके हों उसको भी लिख सकते हैं। परसेंटेज सिस्टम था या सीजीपीए उसे आप लिखेंगे। अब कितना नंबर आपको मिला, ठीक है, जो नंबर्स आपको मिले एंड पूर्णांक आपका कितना था, टोटल नंबर कितना आपका था सब्जेक्ट वाइज, उसे आपको लिखना, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब क्या आपने आईटीआई पास कर ली है, यस आप करेंगे। यहाँ पे अब आपका क्या है, आईटीआई के साथ आपने अप्रेंटिस की है, आईटीआई आपने एनसीवीटी से की है या सिर्फ आपने दसवीं प्लस अप्रेंटिस की है। ध्यान दीजिए, जो आईटीआई प्लस अप्रेंटिसशिप कर चुके हो वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। वेटेज पता नहीं मिले या ना मिले, हो सकता है आगे मिल भी जाए आपको। आईटीआई अगर एनसीवीटी से है तो ये चूज़ कीजिएगा, अगर आपने सिर्फ अप्रेंटिस की है तो ये चूज़ कीजिएगा, गलती मत कीजिएगा आप, नहीं तो यहाँ पे आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। आईटीआई प्लस अप्रेंटिस किया है तो पहला ऑप्शन, आईटीआई एनसीवीटी से किया है दूसरा ऑप्शन, सिर्फ अप्रेंटिस किया है तो तीसरा ऑप्शन। एससीवीटी वाले कैंडिडेट्स अगर आईटीआई करके एनएसी के अप्रेंटिस किए तो ये चूज़ करेंगे, एनसीवीटी वाले सिर्फ ये चूज़ करेंगे जिन्होंने अप्रेंटिस नहीं किया। ऐसे बहुत से छात्र होते हैं जो दसवीं के बाद दो साल की अप्रेंटिस करते हैं तो वो सिर्फ एनएसी यहाँ पे चूज़ करेंगे। तो आईटीआई विद एनटीसी यहाँ कर लेते हैं, ठीक। इंस्टीट्यूट का आपको नाम देना है, किस इंस्टीट्यूट से आपने यहाँ पे अपनी पढ़ाई कंप्लीट की है। स्पेशलाइजेशन, अब आपने जिस ट्रेड में अप्लाई किया, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रीशियन, तो इलेक्ट्रीशियन से होता है आईटीआई, वो आप डालिएगा। Month and year of passing, कब आपने आईटीआई पास की वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एक यहाँ पे परसेंटेज सिस्टम आपको चूज़ करना है, कितना नंबर आपको आईटीआई में मिला एंड टोटल नंबर कितना था वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। वो चूज़ करने के बाद आपका परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगा। इसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल टू यहाँ पे है। अब यहाँ पे भी वही है, इसेंशियल क्वालिफिकेशन तो आपने यहाँ अपनी कंप्लीट ही कर ली है, तो अब आपको यहाँ पे और कुछ नहीं इंटर करना है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं ये स्टार, यहाँ पे स्टार मार्क भी नहीं है, तो इसे आपको यहाँ नहीं चूज़ करना। ऐसे कैंडिडेट्स मान लीजिए जिन्होंने आईटीआई विद एनएसी अप्रेंटिसशिप की है, तो आपको यहाँ अप्रेंटिसशिप वाला डिटेल देना पड़ सकता है, ठीक है। तो उसको आप लोग यहाँ पे दे दीजिएगा, जिस सब्जेक्ट में आपने किया है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट करके आराम से दे सकते हैं। उसे देने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अब आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने, जैसे पहला है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ठीक है। इस जो आई वाला सिंबल ना, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं पचास से सौ के बी की आपको फ़ोटो जो है अपलोड करनी है। सिग्नेचर है, सिग्नेचर का साइज़ क्या रखा गया, पचास से सौ के बी। टेंथ का सर्टिफिकेट है, इसको भी आप जे पी जी पी डी एफ किसी में भी कर सकते हैं, सौ के बी तक का। मार्कशीट है दसवीं की, ध्यान दीजिए, ठीक है। आई टी आई का सर्टिफिकेट, अगर सर्टिफिकेट टू है तो वो। नेक्स्ट कास्ट सर्टिफिकेट, आईटीआई की मार्कशीट यहाँ नहीं मांगी गई है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट जो है अपलोड कर लेते हैं हम।
तो देखिए यहाँ पे हमने सारी चीज़ें जो है अपलोड कर दी हैं। जो इस सिग्नेचर सिग्नेचर एंड फोटो ना, इस पर आपको व्यू पे क्लिक करके इसे आपको एक बार व्यू कर लेना होगा, तभी आपका फॉर्म सबमिट होगा। ध्यान दीजिए, फ़ोटो, सिग्नेचर, दसवीं का सर्टिफिकेट, दसवीं की मार्कशीट, आईटीआई का सर्टिफिकेट, अगर आपने अप्रेंटिस भी की है तो अप्रेंटिस का भी सर्टिफिकेट, यहाँ पे आपका कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र, इतना अपलोड करना है। फिर आपका फ़ीस का डिटेल आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, फ़ीस पे करना है। फ़ीस सिर्फ ऑनलाइन मोड में पे होगी। आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन जितने यहाँ पे दिख रहे हैं इन सब पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। नीचे जो कैप्चा कोड है इसे आपको एज इट इज़ जो यहाँ पे दिख रहा है स्मॉल एंड कैपिटल, उसे आपको क्या करना है, फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक कर लेना है। पहले एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू ले लेना है। प्रीव्यू में आपको सारी चीज़ें एक बार चेक कर लेनी है एंड सब कुछ अगर आपको ठीक लगता है तो फिर आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। ठीक है, सब ओके है तो आप यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पे फाइनल सबमिट करने की तरफ बढ़ सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, फाइनल सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म को कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे, प्लीज़ व्यू सिग्नेचर, यहाँ देखिए हमने फ़ोटो देखा था, सिग्नेचर नहीं देखा, सिग्नेचर को भी हमें एक बार देखना है पहले। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह आ जाएगा, इसको आपको I agree करना है एंड फॉर्म सबमिट होने के लिए आपके पास अब पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आपको पेमेंट कर लेना है। पेमेंट करने के बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट मिल जाएगा, जैसा प्रीव्यू दिखा था उसी तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेके उसे आपको सेफ अपने पास रख लेना। आप लोग कई बार एप्लीकेशन फॉर्म खो देते हैं या डिलीट हो जाता है, गंवा देते हैं, तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, उसे अपनी ही मेल आईडी पे आप मेल कर लिया करिए तो कहीं नहीं गायब होगा। इसरो नाम से मेल कर लीजिए, ISRO URSC आप सर्च करेंगे आपको दिख जाएगा, या गूगल ड्राइव है उस पर आप अपलोड कर दीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपसे कभी खोएंगी नहीं, तो ये चीज़ आप ज़रूर कर लिया करिए एक बार ध्यान से, अदरवाइज़ आपका एप्लीकेशन फॉर्म खो जाता है तो कई बार फिर आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग पेमेंट कर लीजिएगा। यहाँ पे credit card, debit card, UPI किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट पेज देखिए अभी थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है एंड यहाँ पे हमने फॉर्म डमी के तौर पे भरा है तो हम इसमें पेमेंट करेंगे भी नहीं क्योंकि पाँच सौ रुपये का पेमेंट लग रहा है पूरा पूरा। तो आप लोग पेमेंट आसानी से कर लीजिएगा और इसके बाद आपका फॉर्म यहाँ पे आप सबमिट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। थैंक यू. वीडियो को लाइक एंड शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।